भारतीय क्रिकेट टीम के दो दिग्गजों के बीच झगड़े और कहासुनी की बातें पिछले लंबे अरसे से कही जा रही हैं। विश्व कप क्रिकेट के सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड के हाथों मिली हार के बाद कहा जाने लगा कि कप्तान विराट कोहली और रोहित शर्मा के बीच मनमुटाव है, दोनों की आपस में नहीं बन रही है। हालांकि दोनों ने इस बात को कभी नहीं माना, यहां तक कि बड़े-बड़े खिलाड़ी भी इस बात को अफवाह बताते हुए खारिज करते रहे। टीम के हेड कोच रवि शास्त्री भी इन सब बातों से इनकार करते आ रहे हैं। अब भारतीय टीम के एक और पूर्व बल्लेबाज ने इस पूरे मामले पर टिप्पणी की है। जी हां, हम बात कर रहे हैं पूर्व सलामी बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग की। जी हां, पूर्व सलामी बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग ने साफ कहा कि वो काफी समय से कप्तान और उपकप्तान के बीच झगड़े की बात सुन रहे हैं। सहवाग ने कहा कि विराट और रोहित के बीच झगड़े की जो बातें कही जा रही हैं वो पूरी तरह से बेबुनियाद है। उन्होंने कहा कि इस तरह की बातें करना पूरे तरीके से मूर्खतापूर्ण है। हाल ही में एक अखबार से बात करते हुए सहवाग ने कहा कि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि दोनों के बीच झगड़ा है। सहवाग ने अपनी समय को याद करते हुए कहा कि उनके और कप्तान धोनी के लिए भी ऐसा ही कुछ कहा जाता था, जबकि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था। उन्होंने साफ किया कि उन्हें नहीं पता कि इस तरह की बातें मीडिया तक कौन पहुंचाता है, लेकिन ऐसे बातें करना व्यर्थ है। उन्होंने साफ कहा कि एक घर में अगर चार लोग रहते हैं तो ज़रूरी नहीं कि वो साथ-साथ घूमने जाएं या सारे काम साथ ही करें, लेकिन घर में जब कोई समारोह होता है तो वो साथ ही दिखते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि घर वालों की आपस में नहीं बन रही है। उन्होंने कहा कि विराट और रोहित के बीच झगड़े में कोई ठोस सबूत नहीं है। इससे पहले साल दो हज़ार बारह में धोनी और सहवाग साथ-साथ खेलते थे, तब भी दोनों के बीच ऐसी खबरें सामने आई थी। कहा जाता था कि दोनों के बीच आपसी मनमुटाव है। कहा यह भी जाता था कि धोनी नहीं चाहते कि सहवाग, सचिन और गौतम गंभीर टीम में रहें। इन्हें टीम से हटाने के लिए धोनी ने चयनकर्ताओं से भी बात की थी। ये भी अफवाह उड़ी थी। धोनी पर बनी film Mahendra Singh Dhoni the untold story में भी इस बात को हल्के तरीके से दिखाया गया था। A N P news room की रिपोर्ट।